हलो और वेल्किम दोस्तों तो 5 Minutes Engineering आज का वीडियो आखे बड़ा कमाल का उने वाला है दोस्तों क्योंकि आज के इस वीडियो में मुद्दा क्या दिखाई दे रहा है ग्रेड कम्प्यूटिंग का जिसको आज अपको समझने वाले एक ऐसा मुद्दा है दोस्तों जिसके बहुत सारे सवाल जो है वह आपके exam paper में आते हैं उनिवसिटी exams मेет और बार-बार आते हैं लगाता राते हैं तो उसमें किया उत्तर मैं आपको दिनव смотрите एक से बहले दो से बहले बहुत ज्यादा जी यहाँ ऐसे समझ सकते ही है ? यहाँ एक था मीकूर की समझ सकते हो !! अब कुछ ना कुछ आइडिया उनकल आपको बताता हूं जिसी कि आईडिये क्लियर हो ग्रिड कम्प्यूटिंग आखिर क्या करना चाता है तो देखो है आपमे एविंजर्स दे एंड गेम भाईया ये मूवी सब ने देखी है सबको बड़िया लगी है बहुत ही पैसा चापा है भाईया है कि ने उस मूवी ने उसमें हुआ क्या था लास सीन में जब वो बोलता ह एविंजर्स असेंबल तो वो था क्या चीज भाईया अगर आप देखोगे वहां पे बहुत सारे सुपर हिरो उस्ते बहुत सारे उनके अपने अपने अपनी खासियत थी बराबर है यहां पे हर एक सुपर हिरो को आप एक कंप्यूटर की तरह देख सकते हो जो की एक नेट टास्क को अकंप्लिश करने के लिए कौन सा टास्क था कि ठेनोस ची ठेचेची है मतलब जो कभी है वो इस वाक्य से क्या कहना चाते है कि यह ठेनोस की चुटकी बजानी है यह एक कौमन उद्देश यता सब का कि भाई इसकी तो आज चुटकी बजाएंगे आपन सही बात ह और वो बजाई तो वो टास्क उन्होंने अकंप्लिश किया कैसे उन सबने अपने शक्तियों का भरपूर प्रदर्शन जो है वहाँ पे दिखाया किया है कि नहीं और यही चीज जो है यहाँ पे ग्रीड कंप्यूटिंग में कंप्यूटर्स करते हैं कि उनके जो भी रिसोर को कंबाइन करके आपके में टास्क का या में अब्जिक्टिव गोल का जो सोलुशन है उसे प्राप्त किया जाता है तो यही चीज जो है यहाँ पर ग्रीड कंप्यूटिंग में परफॉर्म हो रही है जादा तर तो पर आप जैसे देख सकते हो या कुछ ऐसे टास्क होंग कंप्यूटर अगर इसको करने की एक्जिक्टूट करने की अगर कोशिश करे तो उसका कॉस्ट भी बहुत जादा जाएगा टाइम भी बहुत जादा जाएगा और मेबी यू वोंट गेट दे रिजर्ट इन परेक्ट फॉर्म ठीक है ऐसी बहुत सारी चीज हो सकती तो इसल नहीं बोला भायबं Creator मतलब आपके नोड उते जो भी आपके नेटवर्ट में SAN अनको वख अईसा इसा जो नोड सकते हो गया तो यह उंको आपने णोन हैं ऑपूँ रिक्राशिस उस्टोर्ण और मेंस बगइया हो इसे उनका इस्तमाल किया जा सकता है ताकी एक common goal को या task को successfully complete किया जा सके और ऐसा कुछ नहीं वया कि आपका जो ये network है इसमें कुछ इतने आकड़े ही होने चाहिए आपको नेटवर्क में नोड्स के अलग अलग विविद विविद प्रकार जो है वो भी देखने को मिल जाएंगे जैसे कुछ नोड्स होते हैं जिनके नाम सी उनका काम आपको समझ में आ रहा होगा कि आपका जो भी पूरा network है उसमें जितने भी नोड्स है उनके बहुत सारे resources available हैं उनका इस्तमाल करना है तो कैसे करना है यह control किसके हाथ में है आपके control नोड के हाथ में तो वो सब कुछ manage करने कोशिश कर रहा है तो यह आपका कुछ notes होते हैं जो कि user notes होते हैं मतलब जो आपके clients customer जो होते हैं तो वो क्या कर रहे हैं उन resources को ऐसा भी एक पहलू होता है और अगर आप देखो के गौर से तो कुछ जो आपके systems होते हैं computers होते हैं कुछ ऐसे notes होते हैं वो इसके बीच में जो है वो switch भी करते रहते हैं कि बहुत ज्यादा important मतलब एक software जिसे अपन middleware बोलते हैं जिसे अपन middleware बोलते हैं जो कि run करता है on the control node जो कहां run करता है on the control node वो क्या कर रहा है एड्मिनिस्टर करने कोशिश कर रहा है नहीं होना चीए this should not happen क्योंकि इसकी वज़से efficiency पर फरक पड़ेगा आपके overall network के तो यह चीज कते ही नहीं चीए कि भाईया सारा काम एक कोई दिये जा रहे और बाकी सब आराम्स एस कर रहे ऐसा तो नहीं है ना है कि नहीं अपना जो वह यह Avengers endgame है अगर सारा का सारा लोड बाईया Captain America पर आ जाता तो Thanos की चुटकी नहीं बजा पाते है अपन यह सब का collective effort था कि जिस वज़से चुटकी बजा पाए अपन Thanos की तो यहीं चीज जो है अपने को यहां पर समझ नहीं है कि कि किसी एक particular node पर जादा ओर लोड नहीं होना चीए साथ यह साथ देखो बाईया उस respective network को corrupt करने के लिए आया होगा उसके data को corrupt करने आया होगा उसके data theft करने के लिए आया होगा कुछ भी ऐसा cruel intention के साथ अगर वो आपके network के साथ जुड़ा होगा तो भाईया वो कोई भी process run कर सकता है कोई भी software वहां पर run कर सकता है अगर वो कर सकता है तो फिर यह खत्रा है warning है threat है तो इस वज़े से यहाँ पर middleware क्या करता है हर process को एक तरीके से authentication process के थुरू गुजारता है कि भाया देखता है कि भाया यह valid process है भी या नहीं अगर वो होगी तो ही वो pass होती है और फिर वो run होती है और जिस वज़े से security भी आपकी intact बनी रहती है साथी साथ आपको और भी बहुत सारी चीज़ें आपको इसमें देखने को मिलेंगी जैसे कि भाया यह यानि मेरा कहने का मतलब है कि देखो अपना जो network है उसमें बहुत सारी systems आपस में जुड़े हुए एक साथ मिलके भाया काम कर रहा है ताकि कोई goal अचीव कर सके तो वो जितने भी भाय साब आपके system है वहाँ पे तो उनका जो भी configuration होगा system configuration अगर वो लगबग लगबग same ही है बराबर अगर उनका OS है जो कि same OS पे operate कर रहे हैं तो आप वहाँ पे वैसे networks को homogeneous network का होगे क्या कोगे homogeneous network और ऐसे networks जहाँ पे जो systems है उनका system configuration अलग है वो different OS के उपर operate कर रहे है तो वहाँ पे आप उस network को heterogeneous network कहके संभोधित करोगे तो आप दोस्तों इस वीडियो के जरीए बहिया grid computing क्या बवाल है या आपके समझ में आ गया होगा अगर समझ में आ गया होगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए उससे भिजाज जरू इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने साथ दोस्तों के साथ thanks a lot दोस्तों for watching this video